हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ Suji ke papad की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। होली आ रही है और होली पर हम अक्सर पापड़ चिप्स बनाते हैं घर में। बहुत आसान तरीका मैंने आपसे शेयर किया है। आधे घंटे में आप एक कटोरी सूजी से 120-130 पापड़ बना के तैयार कर सकते हैं। बहुत ही इजी ट्रिक है, बहुत जल्दी से बन जाते हैं ये पापड़। आप वीडियो के अंत तक बने रहिए, खाने में तो बहुत ज़्यादा क्रिस्पी हैं और आप इसे एक से डेढ़ साल तक एयर कंटेनर बर्तन में सेव करके रख सकते हैं। जब भी आपको खाना हो आप फ्राई करें और सर्व करें। मैं आपको इसकी आवाज़ सुना देती हूँ कितने ज़्यादा क्रिस्पी बनकर रेडी हुए हैं। ये देखिए, बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी है और इसमें बिल्कुल मेहनत नहीं है। अगर आप इसे एक बार ट्राई करोगे ना तो हमेशा आप ये पापड़ ज़रूर बनाओगे। तो चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ मैंने एक कप सूजी ली है। मेज़रमेंट मेज़रमेंट मैंने जो की है मेज़रमेंट कप से की है, मगर आपको मैं नॉर्मल जो घर में हम कटोरियाँ यूज़ करते हैं उसी से आपको मेज़र करके बता देती हूँ। ये मेरे पास छोटी सी कटोरी है, इससे मैंने मेज़र करके एक कप सूजी ली है, जिससे हम नॉर्मल हलवा बनाते हैं घर में यूज़ करते हैं, वो वाली सूजी है जिसे हम रवा भी बोलते हैं। एक कप मैंने मेज़रमेंट किया है इस कटोरी से। अब गैस की फ्लेम को हम ऑन कर देंगे और इसके ऊपर एक रखेंगे पतीला और इसके अंदर हम ऐड कर देते हैं। जिस कटोरी से हमने सूजी मापी थी उसी कटोरी से हमने आठ गुना पानी इसमें ऐड करना है। तो आठ कप मैं इसमें पानी ऐड कर रही हूँ उसी कटोरी से। आप जिस भी बर्तन से, अगर आप चाय वाले कप से सूजी मेज़र कर रहे हैं तो उसी कप से आपने पानी को मेज़र करना है। तो मैंने पूरे आठ कटोरी पानी पतीले के अंदर ऐड कर दिया है और पानी जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो अब इसमें हम ऐड कर देते हैं एक चम्मच नमक। पापड़ों में नमक अच्छा लगता है। और दो चुटकी ऐड करेंगे हम इसमें मीठा सोडा, जो खाने वाला सोडा होता है वो वाला। देखिए बिल्कुल चुटकी से दो चुटकी मैंने माप के आपको मेज़र करके दिखाया है। पानी अब अच्छे से देखिए गर्म होना शुरू हो गया है। तो अब इसमें हम ऐड कर देते हैं दो चम्मच रिफाइंड ऑयल। आप चाहे तो देसी घी भी इसमें ऐड कर सकते हैं। तो देखिए अब पानी उबलना शुरू हो गया है। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे रवा। रवा को हमने थोड़ा ऊपर से इसमें गिराना है ताकि इसमें लम्स ना पड़े। सूजी में बहुत जल्दी से लम्स पड़ने का डर रहता है, तो इस करके हमें इसे ऊपर से ही गिराना है। थोड़ा थोड़ा करके सूजी को ऐड करना है ताकि बिल्कुल स्मूथ सा हमारा पापड़ का बैटर बनके तैयार हो। तो ये देखिए जैसे हमने सूजी पानी में ऐड किया, पानी देखिए कितना थिक होना शुरू हो गया है। बस हमें इस बैटर में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, चार से पाँच मिनट में हमारा पापड़ का बैटर बन जाता है। सूजी बहुत ज़्यादा पानी अपने अंदर अब्जॉर्व करती है तो बहुत जल्दी से ये बैटर थिक होना शुरू हो जाता है। बस आप ध्यान रखें, जब आप ये बैटर बनाते हैं तो गैस की फ्लेम को मीडियम रखें, मीडियम आंच पे बनाएं, क्योंकि बहुत ज़्यादा इसमें उबाल आता है, छींटे दूर तक मारता है, तो आपके हाथ ना जले, इस बात का अपना ध्यान रखिएगा। और इसे पतीले के तह तक आपने स्पैचुला को हिलाना है ताकि नीचे से हमारी सूजी जले ना, वरना पापड़ों का टेस्ट ख़राब हो जाएगा। बस इसी बात का ध्यान रखना है। तीन से चार मिनट में देखिए पापड़ का बैटर देखिए कितना थिक हो गया है। सूजी बहुत ज़्यादा पानी अपने अंदर अब्जॉर्व करती है तो बहुत जल्दी से ये बैटर रेडी हो जाता है। बस बैटर रेडी है तो पापड़ तो अब दो मिनट में बनके तैयार होंगे। मैं आपको दिखाती हूँ। तो इसमें अच्छा खासा उबाल आ रहा है और ये थिक हो रहा है बैटर। ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी देखिए, इतनी ज़्यादा थिक है तो हमारा बैटर ऑलमोस्ट बन के ये रेडी है। जब ऐसी आपको थिकनेस नज़र आए, ये देखिए इस तरीके की, तो हम अब गैस की फ्लेम को कर देते हैं ऑफ और इसको दो मिनट के लिए मैं थोड़ा ठंडा होने के लिए छोड़ देती हूँ। और दो मिनट के बाद ठंडा हो गया है, दो मिनट के लिए छोड़ेंगे, ज़्यादा देर नहीं छोड़ेंगे वरना बहुत ज़्यादा थिक हो जाएगा। तो इसमें मैंने ऐड कर दिया एक चम्मच जीरा, आप चाहे तो इसमें अजवाइन भी ऐड कर सकते हैं और इसे हम मिक्स कर देंगे अच्छे से। और अब हम करते हैं papad बनाने की तैयारी। तो पहले मैं इसे मिक्स करके छोड़ देती हूँ ताकि थोड़ा सा ये और ठंडा हो जाए, अभी गर्म है बहुत ज़्यादा। तो मैंने ऐसे एक प्लास्टिक का ये लिफाफा बिछाया है और इस पर थोड़ा सा मैं ऑयल लगा रही हूँ और अच्छे से इसे ग्रीस कर देती हूँ, क्योंकि हम इसी के ऊपर papad बनाएंगे ताकि ईजिली papad निकल जाए। तो मैं इसे ऑयल से ग्रीस कर देती हूँ। और ऐसी मेरे पास चूड़ियाँ थी, मैं चूड़ियों की भी ये मेजरिंग से बना रही हूँ ताकि एकदम इक्वल papad बन के हमारे तैयार हो, एक ही साइज़ के। तो इससे क्या होता है, इजीली papad बन भी जाते हैं और सेम साइज़ के बनेंगे और बिना किसी मेहनत के हमें चम्मच से फैलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और ये भी नहीं देखना पड़ेगा मोटा हो गया पतला हो गया, सेम साइज़ के इक्वल papad बन के रेडी होंगे। आप कोई भी चूड़ी कड़े से papad ये बना सकते हैं। बस हमें एक चम्मच ये बैटर डालना है और थोड़ा सा फैला देना है चूड़ियों के अंदर और हमारा papad बन के रेडी है। ये भले आपको अभी थोड़े मोटे दिख रहे हैं, मगर जब ये धूप में सूख जाते हैं बहुत ही पतले हो जाते हैं। तो ये ना घबराइएगा कि सूजी के ये papad बहुत ज़्यादा मोटे बन रहे हैं, ये मोटे बिल्कुल नहीं है। जैसे जैसे ये सूखेंगे अपने आप ही ये पतले होते जाएंगे। तो देखा कितनी जल्दी से इतने सारे papad मैंने बना लिए। एक कटोरी से मैंने पूरे ये papad काउंट किए हैं तो एक सौ, एक सौ बाईस papad बन के मेरे रेडी हुए हैं। मैंने दो दिन इसे अच्छे से धूप में सुखा लिया और papad देखिए कितने ज़्यादा पतले बने हैं। ये देखिए जितना इसमें धूप लगेगी ये उतना पतले होते जाएगा papad. ये देखिए तो सूख के बिल्कुल परफेक्ट रेडी है और इसकी आवाज़ देखिए कितने ज़्यादा क्रंची लग रहे हैं, बिल्कुल परफेक्ट सूखे हैं। दो दिन बस धूप, धूप दिखाई है मैंने और एकदम परफेक्ट सूख गए हैं। अब मैंने गैस पे रखा है तेल। तेल अच्छे से जब गर्म हो जाएगा उसके बाद हम चार से पाँच papad इसमें ऐड करेंगे और अच्छे से इसे कर लेंगे फ्राई। जैसे हम इसे तेल में डालते हैं papad फूल के अपने आप ऊपर आ जाते हैं और ऐसे अलट पलट के हमें सेक लेने हैं। papad बनकर हमारे रेडी हैं। तो देखा कितना इजी है, सिर्फ पाँच से छः मिनट लगता है बैटर बनाने में। और papad अगर आप चूड़ियों से बनाते हैं तो बहुत जल्दी और बहुत इजी ट्रिक है, फटाफट से सेम साइज़ के papad बनके तैयार होते हैं। तो इसकी आवाज़ मैंने आपको सुनाई थी, एक बार और सुन लीजिए कितने क्रंची बने हैं। तो सारी मेज़रमेंट आपको बताई है मैंने। मेरे चैनल पे और भी रेसिपी है papad की, तो ज़रूर आप देखिएगा। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इस रेसिपी को आप शेयर करिएगा। तो मिलती हूँ नई वीडियो में, बाय बाय।